ट्यूब वेल कनेक्शन को लेकर पिछले काफी समय से बिजली विभाग में पैसा जमा करवाने के बावजूद भी, आज तक रतिया शेत्र में किसानों को ट्यूब वेल कनेक्शन नहीं मिले, जिसको लेकर किसानों में भारी रोश देखने को मिल रहा है, जिसके चलते हर्यान किसान यूनियन के बैनर तले, आज रतिया के बिजली विभाग में अनेकों किसान धरने पर बैट गए, और विभाग समेट सरकार के खिलाव जम कर नारे बाजी कर प्रदर्शन किया, तो वहीं इस दौरान तीन दिन धरना देने का ऐलान भी किया, इस दौरान मीडिया के समक् किसानों ने बिजली विभाग और सरकार पर कई गंभीर आरोब जड़े किसानों ने कहा कि 10 जून के बाद उन्होंने फिर फ़सल की बिजाई करनी है और अब खेत खाली है अगर विभाग जाये तो बिजली के पोल आज भी लगा सकता है ताकि कल को फ़सल की पैदावार होने पर किसानों का नुकसान ना हो मगर विभाग द्वारा किसानों की मांग को अंसुना किया जा रहा है मारी ये मांग है कि पिछले दिनी 4-5 सालोगे कनेक्शन बरे हुए लेकिन आज तक हमको ट्यूबल कनेक्शन नहीं मिले और उपर से हर दिन नए ने फरमान जारी हो रहे हैं पहले यह कह रहे थे तू अपनी जो ट्यूबल सबरसीबल मोटर है अफने आप खरीज सकते हैं लेकिन अब कह रहे हैं जे 60,000 की 70,000 की जो कमपणी सरकार कहे वो ही ट्यूबल जो सबर्सिवाल मोटर है खरीदनी पड़ेगी ये एकदम धक्का हो रहा है किसान 10-15,000 की प्राणी मोट पर डाल सुटा है ये हमारा अंदोलन तब तक जारी रहेगा जब तक हमको ट्यूबल किनेक्शन नहीं मिल जाते हैं और आने वाली ठाइस तरीक को हम चीफ का गराब करेंगे हिसार में एक बड़ा जता चकल से रतिया से भूना से हम हिसार जाएंगे चीफ को मिल लें अपने मोटरा वस्ते अपने तर ना दे रहा है या थी चार साल तो पैसे पर इलिए तेन साल तो और गेड़ भी करवाया ने पैप लेना भी पाचुक्प यांसी सरकार दे के नमीय नमी शर्था दे वरसी ओ भी अपने रख देंदी ये भी मोटरा तुसी लओ जे सरकार पर आप पैसे पर आए ता नहीं जा रही हो ना किसा करने के ने नहीं तो उस्तों बाद गसान ता ना ता लाजनते आए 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 क्लेक्शन नहीं जारी हो ना किसक्ट नगे बता दे कि इस दौरान किसानों ने ये भी बताया कि वो उच अधिकारियों और नेताओं से कई बार गुहार लगा चुके हैं मगर समस्य जोंकी त्यों हैं जिसको लेकर आज उन्होंने ये प्रदर्शन किया है इस दोरान किसानों ने चेतावनी दी है कि अगर जल्द उन्हें ट्यूवेर कनेक्शन नहीं दिये गए तो 28 माई को वो विभाग के चीफ का गहराव करेंगे रत्या से अशोक ग्रोवर की रिपोर्ट